हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग centrifugal pump का सारा पार्ट्स का नाम और उसका काम क्या है उसके बारे में जानेंगे। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मेंबर्स के लिए स्पेशल वीडियो अपलोड हो चुके हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो में बने रहिएगा अंत तक, वीडियो को एकदम स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। मैं सारा पार्ट्स का नाम और वो किस काम में आता है मैं सारा इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। ये जो है मोटर है, मोटर का काम क्या है, पंप को ड्राइव देना। पंप अपने से नहीं कोई भी केमिकल को सक्शन करके डिस्चार्ज करता है दोस्तों, उसके लिए इलेक्ट्रिकल पावर सोर्स लगता है। और मोटर जो है क्या करता है, पंप को ड्राइव देता है। किस तरह से पंप को ड्राइव देता है मोटर, बीच में यहाँ पे देखिए कपलिंग लगा हुआ है। ये वाला जो देख रहे हैं ये लवजो कपलिंग है, ठीक है, इसको लवजो कपलिंग बोला जाता है। और बीच में ये जो देख रहे हैं ये स्पाइडर है, यहाँ पे देखिए स्पाइडर लगा हुआ है। और इसको स्पाइडर लगाने के बाद बेस में हम लोग को alignment करना पड़ता है मोटर और पंप को, तभी कपलिंग सीधा रहेगा, alignment सही होगा तो स्पाइडर वगैरह भी डैमेज नहीं होगा। तो ऐसे ही नहीं फिट किया जाता है इसको, कपलिंग करते समय इसका alignment किया जाता है। alignment का भी वीडियो मेरे चैनल में अवेलेबल है, जाकर आप लोग फुल वॉच कर सकते हैं। तो इसको क्या बोला जाता है दोस्तों, लवजोई कपलिंग। यहाँ पे पिन बुश कपलिंग भी हो सकता है, कोई और भी कपलिंग हो सकता है, बट यहाँ पे कपलिंग दिया हुआ रहता है पंप को ड्राइव करने के लिए, ठीक है। मोटर जो है पंप को ड्राइव करता है, तो ये कपलिंग है और स्पाइडर है। यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे ये वाला जो देख रहे हैं ये एंड कवर है, bearing का एंड कवर है। और यहाँ पे एक bearing है, कौन से साइड का, इस साइड को ड्राइव साइड बोला जाता है। कभी भी याद रखना है आप लोगों को, जिधर कपलिंग रहता है इस साइड को ड्राइव एंड बोला जाता है। यहाँ पे एक bearing है और यहाँ पे देखिए ग्रीस पॉइंट दिया हुआ है। इस जगह पे देखिए ये वाला ग्रीस पॉइंट है, यहाँ पे ग्रीस निप्पल लगाकर ग्रीसिंग कर सकते हैं bearing को। तो इस जगह पे एक bearing है। ये वाला जो देख रहे हैं ये शाफ्ट है दोस्तों, इस पे कपलिंग भी इंस्टॉल है और सारा पंप का जितना पार्ट्स है यहाँ से यहाँ तक सारा पार्ट्स इसी शाफ्ट में कनेक्टेड है। तो ये शाफ्ट है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे bearing है, ये एंड कवर है, ये पूरा हॉजिंग है। यहाँ से लेकर इस जगह से लेकर यहाँ तक जो देख रहे हैं ये क्या है, हॉजिंग है पंप का। इसी हॉजिंग में ही bearing इंस्टॉल होता है, ड्राइव साइड का भी, और इस जगह पे एक bearing है नॉन ड्राइव साइड का। यहाँ पे देखिए यहाँ ग्रीस पॉइंट दिया हुआ है ये वाला, यहाँ पे एंड कवर भी लगाया हुआ है।
तो यहाँ पे भी एक bearing रहता है। तो इस साइड वाले को ड्राइव साइड बोला जाता है और इस साइड वाले को नॉन ड्राइव साइड बोला जाता है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक हॉजिंग बोला जाता है इसको। क्या बोला जाता है दोस्तों? हॉजिंग। इसी पे bearing इंस्टॉल होता है। अभी अंदर चलते हैं हम लोग, यहाँ पे देखते हैं क्या क्या है। इस जगह पे ये जो देख रहे हैं इसको ग्लैंड पुशर बोला जाता है दोस्तों। और इसी ग्लैंड पुशर के जगह पे बहुत जगह mechanical seal इंस्टॉल रहता है। ग्लैंड पुशर में क्या होता है, रेगुलर यहाँ से ड्रॉपिंग वाटर का होते रहेगा। और अगर यहाँ पे ग्लैंड पुशर और ग्लैंड पैकिंग के जगह mechanical seal लगा हुआ रहता तो जो भी लिक्विड इस केसिंग के अंदर पे रहेगा उसका लीकेज नहीं होगा। तो उस तरह का जो mechanical seal वगैरह है वो ज़्यादातर केमिकल पंप में यूज किया जाता है, या तो कॉस्टली जो लिक्विड डिस्चार्ज कर रहा है डीएम वाटर वगैरह वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे नॉर्मल ये पानी के लिए पंप है, तो यहाँ पे देखिए ग्लैंड पैकिंग लगा हुआ है, इसको ग्लैंड पुशर बोला जाता है। इसके अंदर में ग्लैंड पैकिंग और लेटरन रिंग लगा हुआ है, उसका फ़ोटो आप लोगों को दिख रहा होगा दोस्तों। इसका भी किस तरह से ग्लैंड पैकिंग को इंस्टॉल किया जाता है उसका भी वीडियो मेरे चैनल में अवेलेबल है दोस्तों। अब आ जाते हैं ये वाले पार्ट को। ये जो पार्ट देख रहे हैं ये स्टफिंग बॉक्स का पार्ट है। यहाँ से लेकर ये वाला पार्ट पूरा अलग रहता है। ये वाला यहाँ पे देखिए तीन पार्ट दिख रहा है, एक दो तीन। तो ये वाला जो यहाँ से यहाँ तक ये हॉजिंग है, ये वाला स्टफिंग बॉक्स है और इसी स्टफिंग बॉक्स में ही ग्लैंड पुशर, लेटरन रिंग और आपका ग्लैंड पैकिंग सारा इसी पे इंस्टॉल होगा, इसी पे स्टफिंग बॉक्स में। और ये जो आप लोग शाफ्ट देख रहे हैं, ये वाले शाफ्ट के अंदर पे एक स्लीव लगा हुआ रहता है दोस्तों। वो स्लीव का काम क्या है, शाफ्ट को वो प्रोटेक्ट करता है, शाफ्ट को डैमेज होने से बचाता है। अगर स्लीव नहीं होगा तो ग्लैंड पैकिंग, आप जब ग्लैंड पुशर को टाइट करोगे ग्लैंड पैकिंग शाफ्ट के ऊपर प्रेस करेगा और शाफ्ट को डैमेज कर देगा। तो शाफ्ट को डैमेज होने से बचाने के लिए स्लीव का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। इसको आप लोगों को हमेशा याद रखना है कि स्लीव का इस्तेमाल क्यों किया जाता है इस जगह पे। और यहाँ पे एक वाटर डिफ्लेक्टर लगा हुआ रहता है जो कि इस पे अभी नहीं है, डैमेज हो गया, इसको हम लोग को इंस्टॉल करना पड़ेगा। जिसका आप लोगों को फ़ोटो दिख रहा होगा उसको वाटर डिफ्लेक्टर या लिक्विड डिफ्लेक्टर बोला जाता है दोस्तों। उसका काम है जो ग्लैंड से वाटर का लीकेज होगा उसको इस हॉजिंग के अंदर जाने नहीं देगा। अगर पानी हॉजिंग के अंदर चल जाएगा तो क्या होगा, नॉन ड्राइव साइड का जो bearing है वो जल्दी डैमेज हो जाएगा। तो उसी को बचाने के लिए यहाँ पे एक वाटर डिफ्लेक्टर या लिक्विड डिफ्लेक्टर उसको बोला जाता है, वो इस जगह पर इंस्टॉल रहता है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब ये वाला जो पार्ट है इसको बोला जाता है केसिंग। ये पंप का केसिंग है। इसी के अंदर पे इम्पेलर है, इम्पेलर रिंग है, वेयर प्लेट है, सारा इसी केसिंग के अंदर पे इंस्टॉल है। और जो लिक्विड रहता है वो यहाँ से सक्शन करेगा और यहाँ से डिस्चार्ज करेगा दोस्तों।
क्लियर है। यहाँ से सक्शन करेगा और यहाँ से डिस्चार्ज करेगा। तो इस पार्ट को यहाँ से लेके पूरा ये वाले पार्ट को केसिंग बोला जाता है। ये स्टफिंग बॉक्स है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हाउसिंग है। यहाँ पे एक bearing लगा हुआ है ड्राइव साइड का, यहाँ पे नॉन ड्राइव साइड का bearing लगा हुआ है। इसको ग्लैंड पुशर बोला जाता है। अंदर में ग्लैंड रोप और लेटरन रिंग वगैरह लगा हुआ है। इस जगह पे एक वाटर डिफ्लेक्टर लगता है और ये शाफ्ट है और ये आप लोगों को लवजॉय कपलिंग और यहाँ बीच में स्पाइडर दिख रहा है। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हो गया। मैं थोड़ा सा आप लोगों को अभी इम्पेलर दिखा देता हूँ इसका। इस जगह पे देखिए, यहाँ पे देखिए दिख रहा है दोस्तों, ये इसका इम्पेलर है। मैं घुमा कर भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये जो है इसका इम्पेलर है दोस्तों। इसको थोड़ा अभी हम लोग को कपलिंग से घुमाना पड़ेगा, वहाँ से थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा। ये देखिए, यहाँ पे हम लोग जब इसको घुमाएंगे इस तरह से, तो ये भी यहाँ पे इम्पेलर घूमना स्टार्ट हो जाता है। देखिए इस तरह से, ठीक है। तो ये इम्पेलर है। यहाँ पे देखिए ये लॉक नट है, इसका इम्पेलर का लॉक नट है। ये इम्पेलर को लॉक करके रखा हुआ है। और जब हम लोग इस केसिंग को खोलेंगे, केसिंग को खोलने के बाद हम लोग को एक इम्पेलर रिंग दिखेगा। उस इम्पेलर रिंग को भी चेक करना पड़ता है कि अगर ज़्यादा गैप हो गया है तो उसको चेंज करना पड़ता है, नहीं तो जो पंप का फ्लो है वो ड्रॉप कर जाता है दोस्तों। तो उसका मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा कि किस तरह से इम्पेलर का गैप को सेट किया जाता है। आज ये सारा मैंने पार्ट्स का नाम बताया, इसको नोट करके रख लीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आप लोगों को आगे चल के इंडस्ट्रियल एरिया में काम आने वाला है दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला, तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।